SD Raj English में आपका स्वागत है। आज हम चर्चा करेंगे इक्कीस पाँच दो हज़ार चौबीस को बिहार में आयोजित एसटेट की जो परीक्षा हुई थी उसकी आंसर की आई है। तो उसकी आंसर की में किन क्वेश्चनों पर आपको objection करना है, बोर्ड ने किन को माना है, आपने क्या किया है, objection करने में आपको प्रूफ देने की भी ज़रूरत होगी तो प्रूफ आपको कहाँ से देने हैं, इन्हीं सब सारे बिंदुओं पर चर्चा होगी। तो एक एक क्वेश्चन को हम लोग लेते हैं और उस पर डिस्कस करते हैं कि क्या इस पर objection किया जा सकता है या इस पर objection नहीं किया जा सकता है। तो इसमें मैं ले रहा हूँ पेपर फर्स्ट को। पेपर फर्स्ट आपका नौ से दस के लिए होता है, जो इसका पेपर सेकंड होता है वो ग्यारह बारह के लिए होता है। ग्यारह बारह के टीचर आप बनते हैं और जैसा जिसको नॉर्मली हम लोग पीजीटी के नाम से जानते हैं, तो वो सेकंड पेपर उसके लिए होता है। ये आपका फर्स्ट पेपर है। इसका विषय का कोड आपका है एक सौ नौ। तो अब इस पे जो है, अब समय वेस्ट ना करते हुए हम लोग सीधे इस पे टॉपिक पे आते हैं। अब इसी के साथ साथ हम आपको कुछ जो है क्वेश्चन को कैसे जो है जल्दी सॉल्व किया जाएगा उसका मैं कुछ टिप्स और ट्रिक्स आपको जो है बताऊंगा। ये पेपर जो है हमारे एक विद्यार्थी के द्वारा हमको प्रोवाइड कराया गया है, उसी का जो है उसी के रोल नंबर से, उसी की आईडी से मैंने इसको जो है अपने डिवाइस में डाउनलोड किया है। उसके बाद ये मैं आपके सामने रिप्रेजेंट कर रहा हूँ। तो इसमें जो है जैसे सपोज that ये क्वेश्चन मेरे सामने आ गया, तो अब यहाँ पे जो है आपके सामने चार ऑप्शन हैं, ठीक। तो आपको पकड़ना कैसे है मैं उसको बता रहा हूँ। जैसे मुझे यहाँ मिला एडवर्ब नाउ, तो देख देखिए टाइम को एक्सप्रेस करने के लिए दो ही दो ही आपके जो है पार्ट्स ऑफ स्पीच काम आते हैं। एक तो आपका होता है वर्ब और दूसरी होती है आपकी एडवर्ब। इन्हीं से हमको जो है टाइम का इंडिकेशन मिलता है। तो नाउ से मुझे पता चल रहा है प्रेजेंट की बात हो रही है। अब यहाँ देखिए फार प्रीपोजिशन है, उसके बाद एक ड्यूरेशन की बात हो रही है। तो आप नॉर्मली सा दिमाग लगाएंगे तो सिंस या फार के बाद जब हम एक ड्यूरेशन की बात करते हैं तो वो परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस होता है। अब यहाँ नाउ लगा है तो फिर ये प्रेजेंट को बताएगा, तो अब नॉर्मली कौन सा टेंस बन जाएगा आपका, प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस बनेगा। तो प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस में देखिए प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस आपका ये है, प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस आपका ये है। इसको मुझे कट कर देना है, इसको मुझे कट कर देना है। अब यहाँ सब्जेक्ट आपका सिंगुलर है तो ये थर्ड वाला आपका यहाँ पे करेक्ट होगा। तो बोर्ड ने जो है इसको थर्ड माना है और इन्होंने जो इसको किया है, इन्होंने इसको एक्सरसाइजेस किया है, ये आपका जो है रंग जाएगा। चलिए दूसरे क्वेश्चन पर चर्चा करते हैं। दूसरा क्वेश्चन इसमें क्या है आपका, दूसरा क्वेश्चन आपका है, according to the prevailing rate two dozen space rupees one hundred. तो यहाँ आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं। तो इसमें नॉर्मल सी कहने का मतलब नॉर्मल टेंडेंसी की बात हो रही है, तो जाहिर सी बात है कास्टिंग आना नहीं है, कास्टेड आना नहीं है। अब इन्हीं दोनों में आपको कन्फ्यूजन होगा, मतलब आपके दिमाग में आएगा कि टू डजन को प्लूरल माना जाए कि टू डजन को सिंगुलर माना जाए। तो इसमें देखिए सामान्य सी मैं आपको एक ट्रिक बताऊंगा कि टू डजन क्या सिंगल यूनिट का काम कर रहा है। अगर जो सिंगल यूनिट का काम करेगा तो सिंगुलर हो जाएगा। सिंगल यूनिट का काम होने के अगर जो मुझे सिम्टम्स नहीं मिलते हैं, सपोज that कि मुझे सेंटेंस पढ़ने पर कोई ऐसा क्लू मिलता ही नहीं है कि टू डजन को सिंगल यूनिट बताया जाएगा, तो उस कंडीशन पे आप इसको प्लूरल मानना बेहतर माना जाता है। आप उसको सिंगुलर मानेंगे तो भी करेक्ट है, प्लूरल मानेंगे तो भी करेक्ट है, लेकिन प्लूरल मानना ज़्यादा अच्छा माना जाता है। क्यों? क्योंकि ये चीज़ जो है फॉर्म के बेस पर, फॉर्म के बेस पर ये मुझे प्लूरल दिख रही है, तो फॉर्म के बेस पर जो चीज़ प्लूरल है तो इसीलिए प्लूरल को वहाँ पे बेहतर माना जाता है। लेकिन यहाँ क्या है, यहाँ मुझे क्लू मिल रहा है वन हंड्रेड, कहने का मतलब अब यहाँ टू डजन ये चीज़ किसी एक जो है यूनिट को आपका शो कर रही है, एक यूनिट को शो करेगी, तो एक यूनिट को शो करने के कारण तो फिर इसको मुझे सिंगुलर मानना पड़ेगा। तो यहाँ सिंगुलर के लिए आपकी ये सिंगुलर वर्ब यहाँ पे आप चूज करेंगे। अगर जो मुझे इस टाइप का कोई क्लू ना मिलता तो हम प्लूरल की तरफ फिर भगते। <coughs> अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चर्चा करते हैं। अब देखिए जो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें आपको जो है वर्ब की फिलिंग करनी है। यहाँ देखिए the quality of products space over time. तो अब यहाँ पे आपका ये पोर्शन हो गया, आपका सब्जेक्ट हो जाएगा और इधर पूरा आपका प्रेडिकेट हो जाएगा। सब्जेक्ट में हेड वर्ड क्या है भाई, ये प्रीपोजिशन, प्रीपोजिशन के बाद जो ये नाउन है इसका केस ऑब्जेक्टिव हो जाएगा, सब्जेक्ट बनने की क्षमता इसकी खत्म। अब सब्जेक्ट क्या है, ये आपका रियल सब्जेक्ट ही, रियल कहने का मतलब हेड सब्जेक्ट फ्रेज में हेड वर्ड आपका ये है, यही वर्ब को जो है गवर्न करेगा। तो ये आपका क्या है, ये सिंगुलर है, तो सिंगुलर है तो जाहिर सी बात है अब वर्ब यहाँ पे सिंगुलर की आएगी। अब आप देख रहे हैं ना तो सिंगुलर की वर्ब यहाँ पे है, ना तो यहाँ पे है, ना तो यहाँ पे है, ना तो यहाँ पे है, ये चारों ऑप्शन आपके रंग हैं। इस पर आप कंप्लेन कर सकते हैं। इस पर आप अगर जो कंप्लेन करेंगे तो आपको जो है इससे आ, कहने का मतलब निश्चित ही फ़ायदा मिलेगा। इनको इसको यफ मानना पड़ेगा या इसको ये क्वेश्चन डिलीट करेंगे। इसके प्रूफ के लिए आप रेन मार्टिन का लगा सकते हैं। रेन मार्टिन में आपको इस टाइप के कई सेंटेंस मिल जाएंगे। सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट में आप इसको ढूंढ लीजिएगा, वहाँ से चीज़ें आपको मिल जाएंगी।
और वैसे भी ये चीज़ नॉर्मल है। अगर जो ये क्वेश्चन आप नॉर्मली लिख करके भी करेंगे, अगर जो जो इसको चेक करने वाला होगा उसका ध्यान इस पे जाएगा तो जाहिर सी बात उसको पता चल जाएगा कि यहाँ फॉल्ट हुई है। अब चलिए जो क्वेश्चन आपके इजी हैं, जिसको आप इजीली कर सकते हैं, उसको हम थोड़ा सा स्किप करेंगे और उसके बाद हम स्पेशली उन्हीं क्वेश्चन पे चर्चा करेंगे कि बोर्ड ने जिनको दूसरा माना है, दूसरा होना चाहिए या किसको एफ होना चाहिए, उन सब क्वेश्चन पे अपने लोग ज़्यादा चर्चा करेंगे। अब जैसे ये वाला क्वेश्चन है, इसने जो है इसमें आपका जो है कहने का मतलब जो भी है बोर्ड ने भी जो माना है, जो कैंडिडेट ने भी किया है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। ये भी क्वेश्चन आपका जो है, अब यहाँ पे जो आपका ये ये वाला क्वेश्चन है, इसमें कैंडिडेट ने जिसने भी ये कैंडिडेट किया है उसने गलत किया है। तो यहाँ पे अच्छा गलती हुई क्यों? गलती इसलिए हुई क्योंकि आपने क्वेश्चन को ध्यान से नहीं पढ़ा। ध्यान से अब इसमें देखिए लिखा क्या है, which tense is use to express an action going at some time in the past. Past के किसी पॉइंट को बताने के लिए, तो पहली चीज़ पास्ट के पॉइंट बताने के लिए आप क्या यूज़ करते हैं, तो आप यूज़ करते हैं पास्ट इंडिफिनिट। ठीक, पास्ट इंडिफिनिट टेंस का यूज पास्ट के पॉइंट बताने के लिए आप करते हैं। और जो ये पास्ट का पॉइंट है ये क्या था, गोइंग ऑन, कहने का मतलब ये एक्शन आपका कंटिन्यूअस वे में था। तो बात किसकी हो रही है, अब बात हो रही है पास्ट कंटिन्यूअस टेंस की। कहने का मतलब पास्ट के किसी एक पॉइंट पे अगर जो कोई काम कंटिन्यू था तो वो नॉर्मली आपका पास्ट कंटिन्यूअस टेंस बोला जाएगा। इसके अकॉर्डिंग टू बोर्ड का आंसर आपका करेक्ट है। अब देखिए यहाँ पे क्वेश्चन बड़ा इजी है और 606 वाला है आपका हैड मास्टर्ड। तो कहने का मतलब हैड से मुझे पास्ट पता चला और हैज़ have, और सॉरी हैज़ have had के बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है, तो पास्ट हो गया। फिर ये परफेक्ट का जो है शो कर रहा है, तो पास्ट परफेक्ट है। कैंडिडेट कैंडिडेट ने भी पास्ट परफेक्ट माना है, बोर्ड ने भी आपका पास्ट परफेक्ट माना है, ये क्वेश्चन में कोई विवाद नहीं है। अब यहाँ जो आपका ये क्वेश्चन है, ये देखिए बड़ा ही इजी क्वेश्चन है। अब यहाँ पे आप क्या कर रहे हैं, इसमें पूछ रहा है करेक्ट कौन सा है। तो करेक्ट जो है सबसे पहला पोर्शन आपका सब्जेक्ट के बाद क्या आता है, वर्ब ही आती है। तो यहाँ जो आपकी वर्ब है, वर्ब में एरर क्या है वो आपको देखना पड़ेगा। एरर आपको जो है देखिए हैव के बाद आपको पता है वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है, ठीक। तो वर्ब की थर्ड फॉर्म यहाँ है, लेकिन आप देख रहे हैं सैम सिंगुलर है, तो वर्ब ये आपकी जो फाइनाइट वर्ब है ये भी सिंगुलर होनी चाहिए। तो यहाँ सिंगुलर है नहीं, ये प्लूरल है, मतलब ये एग्रीमेंट नहीं कर रहा है, ये ऑप्शन आपका गया। दूसरे पे आप आ जाइए, देखिए यहाँ पे आपको हैड मिला, हैज़ हैव हैड, इनके बाद अगर जो जब आप दूसरी वर्ब या तो वर्ब आप यूज़ मत करिए, और अगर जो वर्ब यूज़ कर रहे हैं तो वो वर्ब वर्ब की थर्ड फॉर्म में यूज़ होती है, दूसरी कुछ नहीं आती है।
तो यहाँ पे आप, आपने क्या देखा, यहाँ पे ये वर्ब की थर्ड फॉर्म ना यूज़ करके इन्होंने आईएनजी वाली फॉर्म ला दी है, तो आपका ये ऑप्शन भी गया। उसके बाद आप यहाँ पे क्या देख रहे हैं, सैम बी गोइंग, तो ये बी वाला सिस्टम जो आपका ये बी वाला सिस्टम होता है, ये ऑप्टेटिव वो सॉरी ये सब्जंक्टिव मोड में आपका यूज होता है, ऐसी कोई कहने का मतलब, और ये प्रेजेंट सब्जंक्टिव का इन्होंने यहाँ पे दिखाया है। तो विश या डिज़ायर तो इसमें एक्सप्रेस करना नहीं है, तो ये आपका मीनिंग के तौर पर और स्ट्रक्चर दोनों के तौर पर ये ऑप्शन आपका ये भी गया। अब इसमें जो आपका बचता है यही फोर्थ ऑप्शन बचता है। अब ये आपको चेक करना है कि करेक्ट है कि करेक्ट नहीं है। देखिए इज़ है, इसके बाद आपकी वर्ब की वर्ब में आईएनजी लगी है, तो आपकी वर्ब अगर जो इज़ आती है, एम आती है, वाज आती है, वर आती है, इसके बाद अगर जो पहली चीज़ या तो आप इसको ऐसे छोड़ दे रहे हैं, इसके बाद अगर जो आपको दूसरी वर्ब लगानी है तो वो वर्ब आपकी जो है वर्ब में या तो आईएनजी वाली फॉर्म आती है या तो वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है। वर्ब की थर्ड फॉर्म आएगा तो पैसिव में हो जाएगा, आईएनजी वाला आएगा तो वो आपका एक्टिव में हो जाएगा। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि सेम ये काम कर रहा है, तो मतलब अब इसको एक्टिव वॉइस की ज़रूरत है, वही चीज़ यहाँ पे एक्सप्रेस भी की गई है, तो इसलिए ये सेंटेंस आपका करेक्ट है। बोर्ड ने देखो चार को माना है, कैंडिडेट ने भी चार को किया है, इस क्वेश्चन में कोई विवाद नहीं है। अब देखिए ये क्वेश्चन बड़ा इजी सा है, हैज परचेज्ड, तो कहने का मतलब ये आपका प्रेजेंट परफेक्ट हो गया। तो यहाँ जो है ये प्रेजेंट परफेक्ट बोर्ड ने भी माना है, कैंडिडेट ने भी माना है। अब यहाँ आप देख रहे हैं I am wasting her now, तो ये आपका प्रेजेंट प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस है। देखो I am से प्रेजेंट पता चला, I N G से मुझे कंटिन्यूअस पता चला। इस सेंटेंस में जो है प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस है, टाइम पूछा जाएगा तो ये आपका टाइम प्रेजेंट या फ्यूचर को जो है एक्सप्रेस कर रहा है। तो बोर्ड ने भी इसको प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस माना है, कैंडिडेट ने भी माना है, यहाँ पे कोई विवाद नहीं है। अब देखो अंडरलाइन पार्ट का इन्होंने टेंस पूछा है, तो ईजी है, हेड आपको मिला, बीन मिला, क्लोज्ड मिला, तो कहने का मतलब ये आपका क्या है, पास्ट परफेक्ट का है, पैसिव वॉइस है। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें आपको करेक्ट ऑप्शन निकालने हैं। तो मुझे सबसे पहले क्या है, वर्ब देखनी है। अब देखिए यहाँ पे डिड है, डिड के बाद क्या है, नाट लगा है, तो डिड ये आपकी ऑक्सिलरी वर्ब हो गई, क्योंकि आपकी जो प्राइमरी ऑक्सिलरी छोड़ दिया जाए तो अगर जो जो नाट लगती है तो नाट मेन वर्ब में लगती ही नहीं है। तो डिड जब ऑक्सिलरी वर्ब का काम करता है तो अपने बाद ये क्या लेता है, अपने बाद ये बेस फॉर्म लेता है। तो यहाँ क्या लगा है, यहाँ ये थर्ड का लगा है, तो इस हिसाब से ये सेंटेंस आपका रॉन्ग हो गया, ये करेक्ट आपका नहीं है। चलिए दूसरे को चेक करते हैं। यहाँ देखो फिर डू लगा है, देखो डू मिले, डज मिले, डिड मिले, इसके बाद बेस फॉर्म आपको लगाना है। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं डू मिला है, डू के बाद फिर यहाँ पे आप देख रहे हैं ये आपका जो है आईडी फॉर्म आ गया, ये आपका बेस फॉर्म नहीं है, इसलिए ये सेंटेंस भी आपका गलत हो गया। अब यहाँ देख रहे हैं आपको डज मिला है, डज के बाद आपको क्या मिला है, डज के बाद आपको मिला है वर्ब की बेस फॉर्म। आपको लगेगा सही है, लेकिन यहाँ आप देख रहे हैं सब्जेक्ट आई है, तो आई के साथ डू आता है, डज नहीं आता है, इसलिए ये सेंटेंस गलत है। क्यों गलत है? कि इसमें सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट नहीं हुआ है। ये क्यों गलत है? इसमें वर्ब का कॉम्बिनेशन मिसमैच्ड है, इसमें भी वर्ब का कॉम्बिनेशन मिसमैच्ड है। आप फोर्थ वाले को देखिएगा, देखिए इसमें do auxiliary verb है, आई से एग्रीमेंट भी कर रहा है और ये इसके बाद आपको बेस वर्ब मिल रही है, तो ये सेंटेंस आपका करेक्ट है। बोर्ड ने भी चार को माना है, कैंडिडेट ने भी चार को किया है, तो यहाँ पे कोई विवाद नहीं है। अब देखिए जिस क्वेश्चन पे विवाद है, टाइम जो है ज़्यादा हमको वेस्ट नहीं करना है। मैं डायरेक्ट जो क्वेश्चन आपके विवादित हैं या बोर्ड के अकॉर्डिंग बोर्ड ने जिनको माना है, तो जिनमें प्रॉब्लम हो सकती है मैं उन्हीं पे जो है चर्चा कर रहा हूँ, नहीं तो वीडियो आपकी बहुत लंबी बन जाएगी। अब इसमें देखिए ये है आपका थर्टी नाइन वाला क्वेश्चन, इसमें आप क्लेम कर सकते हैं। इसमें क्या लिखा है, टू यूज़, ये आपका जो है डैश है, to indicate abrupt change of thought. कहने का मतलब ये आपका एब्रप्ट चेंज ऑफ थॉट जो है आपको करने के लिए आप किसका यूज़ करेंगे। अब यहाँ आपसे बोलें कि एब्रप्ट चेंज ऑफ थॉट अगर जो आपको एक्सप्रेस करना है तो आप क्या यूज़ करेंगे, तो यहाँ पे हम डैश यूज़ करते हैं, एक्सक्लामेशन मार्क हम जो है नहीं यूज़ करते हैं। एक्सक्लामेशन मार्क तब यूज होता है, वहाँ भी थॉट आप एक्सप्रेस करते हैं, लेकिन वहाँ सडन थॉट आप एक्सप्रेस करते हैं। डैश को जो है डैश लगता है तो एब्रप्ट चेंज ऑफ थॉट को एक्सप्रेस किया जाता है। इसका आपको जो है बुक प्रूफ कहाँ से मिल जाएगा, रेन मार्टिन की बुक खोल लीजिएगा, वहाँ पे आप पंक्चुएशन पे चले जाइएगा। पंक्चुएशन पे, पंक्चुएशन वाले चैप्टर में जाने के बाद आपको उसमें मिलेगा डैश का यूज़। फिर डैश का यूज़ आपको मिलेगा टू वन एट आर्टिकल पर, मतलब 218 नंबर के आर्टिकल पर आपको मिलेगा डैश का यूज़। तो डैश के यूज़ में जब आप पढ़ेंगे तो वहाँ पहले ही पॉइंट पे दिया गया है कि to indicate an abrupt stop और चेंज ऑफ थॉट एज। तो कहने का मतलब डैश का यूज़ हम एब्रप्ट चेंज ऑफ थॉट को एक्सप्रेस करने के लिए करते हैं। तो यहाँ पे कैंडिडेट ने आपका सही लगाया है, बोर्ड ने गलत माना है। आप इस पर अगर जो आवेदन करेंगे, प्रत्यावेदन देंगे तो आपका माना जाएगा। तो जिन्होंने भी डैश को टिक किया है उनका ये वाला जो है क्वेश्चन सही हो सकता है। आप बुक प्रूफ कहाँ से लगाएंगे, रेन मार्टिन बुक से लगाएंगे। रेन मार्टिन बुक में आपको पंक्चुएशन चैप्टर पे जाना है। पंक्चुएशन चैप्टर में जाने के बाद दो सौ नम-, दो सौ अट्ठारह नंबर की आर्टिकल में जो पहला पॉइंट दिया गया है उस पहले पॉइंट की पिक लेकर के आपको लगा देना है। अच्छा, बुक प्रूफ लगाते समय एक बात आप ज़रूर ध्यान रखिएगा कि जो रेन मार्टिन की बुक है ये पब्लिकेशन टू पब्लिकेशन, जैसे नाइन्थ पब्लिकेशन है, टेंथ है, अलेवेंथ है, तो इसमें बुक की जो है पेजेस के नंबर डिफर करते हैं। तो जब भी आप प्रत्यावेदन लगाइएगा तो आप पेज नंबर से मत लगाइएगा, आप बुक का एडिशन डालिएगा।
बुक का एडिशन डालने के बाद तब पेज तब पेज नंबर लगाइएगा। बिना बुक के एडिशन के सपोज दैट आप जो है नाइन्थ एडिशन है, आप में 245 पेज पे है। अच्छा आपने मेंशन नहीं किया बोर्ड ने, वहाँ जो है नॉर्मली कोई किताब जो है रेन मार्टिन की मंगवा ली, अब उसको 245 पेज पे नहीं मिल रहा है, 200 कहने का मतलब 60 पे वो चीज़ हो सकती है, 80 पे हो सकती है। तो आपको जो है वहाँ ये नहीं उम्मीद करनी है कि बोर्ड ढूंढेगा, आप सारी चीज़ें पहले से ही क्लियर करके भेजेंगे। आप बुक का एडिशन मेंशन करेंगे, आप उसका राइटर मेंशन करेंगे, आप बुक का कवर पिक लगाइएगा, प्लस जिस पेज पे वो दिया गया है उस पेज की, उस पेज का आपको जो है पिक लेनी है, उसकी आपको फ़ोटो कॉपी निकलवानी है और उस पॉइंट को आपको हाईलाइट करना है। ये इतना करते हुए जब आप करेंगे तब आपकी समस्या को कंसीडर किया जाएगा। चलिए इस वीडियो में हम इसको जो है यहीं तक सीमित करते हैं। अब नेक्स्ट वीडियो में हम आपको जो है फर्दर का प्रोवाइड कराएंगे। थैंक्स।